ये एस्टिमेट हम Municipal Council का कर रहे हैं। हमारे इससे पहले के वीडियो में लाइट का थोड़ा सा प्रॉब्लम आया था, जिसकी वजह से काम रुक गया था। तो अभी उसे कंटिन्यू करते हैं और आगे की चीज़ें भी देखते हैं। मैं इसे सबको सिलेक्शन कर ले रहा हूँ और इसे टॉप पे कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए deduction 21%, labour cess, overhead charges और कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट। तो यहाँ पे मैं ओवरहेड चार्जेस लिख देता हूँ इस तरीके से, और ये चार्जेस को मैं यहाँ पर सिलेक्शन करता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर डबल क्लिक करके कंट्रोल we कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये डिडक्शन 21% हो रहा है, तो वो एसएसआर में दिया हुआ है उस हिसाब से हो रहा है। लेकिन ऐसा कहीं भी नहीं है कि 21% माइनस किया जाए, लेकिन पीडब्ल्यूडी इस तरीके से काम करता है तो हमें इस तरीके से ही करना होगा। डिपार्टमेंट के अगेंस्ट में हम नहीं जा सकते। तो इस तरीके से देखिए यहाँ डिडक्शन होगा, बाद में ये 4% हमको ऐड करने होंगे, उसके बाद ये वापस ऐड हो जाता है। तो यहाँ पर देखते हैं हम किस तरीके से काम करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, इक्वल करेंगे और यहाँ पर क्लिक करके मैं कीबोर्ड से F4 press करता हूँ, जिससे ये लॉक हो जाता है। अब मैं ये सब सिलेक्शन कर लेता हूँ और इसे टॉप पे कर देता हूँ। तो आप देखिए ये चीज़ आ गई हमारी। यहाँ पे भी डबल क्लिक करके हमने लाया है, इसे भी F4 press करके लॉक कर देते हैं। उसके बाद देखिए एक दो चीज़ हो गई। अब यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल, यहाँ पर क्लिक करना है, मल्टीप्लाई, और इस पर क्लिक करके एंटर कर देना है। उसके बाद देखिए इसका जो बोर्ड है ये बोल्ड निकाल देते हैं। यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ मैं और राउंड टू लगा देता हूँ। आर ओ you type करेंगे, राउंड पे डबल क्लिक करेंगे, आखिर में क्लिक करेंगे, कॉमा टू करेंगे और इसे क्लोज करके एंटर कर देंगे। तो ये जो चीज़ होती है, इसके बाद एक चीज़ और आ सकती है कंक्रीट के आइटम में, तो उसे भी हम यहाँ ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे देखो मैं सिलेक्ट करके इंसर्ट शीट रो कर रहा हूँ। वो कौन सी चीज़ आएंगी, वो आता है डिडक्ट फॉर स्काडा, डिडक्ट। अभी 2022-23 के एसएसआर में ये एक सौ छब्बीस रुपये, तो एक सौ छब्बीस रुपये अभी हम यहाँ टाइप कर लेते हैं। यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखो जनरल ले लेता हूँ मैं, तो यहाँ पर माइनस एक सौ छब्बीस रुपया ये टाइप कर लिया हमने। यहाँ क्लिक करेंगे, देखो यहाँ पर इंक्रीज डेसिमल एक दो।
यहाँ पर ऑटो फिट किया जा सकता है इसे। तो सबसे पहले डिडक्ट होता है 21 परसेंट। अगर स्काडा लग रहा है उस आइटम को तो स्काडा भी होगा, उसके बाद टोटल आएगी और टोटल के बाद चार परसेंट लगेंगे, फिर लीड ऐड होगा और दोबारा 21 परसेंट ऐड हो जाता है। तो अभी इस आइटम को देखते हैं हम, यहाँ स्काडा नहीं है तो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके इंटर करता हूँ। इंटर करेंगे, यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर ये डबल ले लेता हूँ लाइन, उसके बाद यहाँ डबल क्लिक करके राउंड कर देता हूँ मैं, राउंड टू, राउंड टू लगा देंगे इसे। उसके बाद देखिए ये टोटल हमारी आ चुकी है। अब इस टोटल के ऊपर ये चार परसेंट लगते हैं। तो ये देखिए इसका जो नंबर है सेल का वो जी ट्वेंटी फाइव है। तो मैं यहाँ क्लिक करूँगा और ये जो तेईस है उसे पच्चीस करके इंटर कर दूँगा। यहाँ यहाँ पर हमें कोई लीड नहीं लग रहा है इसलिए इसे यहाँ से मैं निकाल देता हूँ। यहाँ से हम क्लिक करेंगे और यहाँ से डिलीट कर देंगे। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर मुझे और रो लग रहा है तो एक रो बढ़ा देता हूँ मैं यहाँ पर। यहाँ पर देखेंगे अगर आप तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से देखो क्लिक करके F4 press करके इसे लॉक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ क्लिक करता हूँ मैं, इक्वल करूँगा और यहाँ पर देखो क्लिक करके इसे F4 press करके लॉक कर दूँगा। अब यहाँ पर देखिए ये टोटल आई, ये टोटल के ऊपर चार परसेंट लगा। अब ये दोबारा ये चीज़ें यहाँ से 21 परसेंट दोबारा यहाँ ऐड होने वाली है। तो कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल, ये यहाँ पर क्लिक करके एंटर करेंगे। उसके बाद देखो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, मर्ज, रैप टैक्स, यहाँ पर देखिए लेफ्ट में अलाइन और इसे डबल क्लिक करेंगे और कीबोर्ड से F4 press करके एंटर कर देंगे तो ये लॉक हो जाता है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे और यहाँ पर क्लिक करके F4 press करेंगे जिससे वो लॉक हो जाता है। अब मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल, इस अमाउंट पर मुझे 21 परसेंट दोबारा ऐड करने हैं तो यहाँ क्लिक करेंगे, मल्टीप्लाई, इस पर क्लिक करेंगे, इंटर कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर राउंड टू लगा देता हूँ, आर ओ यू, ये राउंड टू पे डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक, कॉमा टू क्लोज करके इंटर। अब ये जो टोटल होती है देखो यहाँ से होती है और ये 25 है, तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और इसे 25 कर देंगे। तो यहाँ पर अगर मैं डबल क्लिक करूँ तो इस तरीके से हो जाता है। मैं यहाँ पे फिर से यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे सम करता हूँ और इंटर करता हूँ, इसे राउंड टू लगा देता हूँ, आर ओ यू, डबल क्लिक, यहाँ पे क्लिक, कॉमा टू और इसे क्लोज कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए टोटल चेक कर लेना है कैलकुलेटर से, इसकी भी टोटल चेक करना है, ये भी और ये सब। तो इस तरीके से हमारा एक नंबर आइटम का ये रेट एनालिसिस यहाँ कंप्लीट होता है। तो आपने देखा कि तीन तरीके के रेट एनालिसिस हो सकते हैं। एक ऐसा रेट एनालिसिस जिसमें कोई परसेंटेज नहीं लगेंगे, जब कोई परसेंटेज नहीं लगेंगे तो ये इक्कीस परसेंट ना माइनस होने वाला ना प्लस होने वाला। ये पहला आइटम हमारा इस तरीके से यहाँ रेडी होता है। अब इस आइटम को जो 2.11 है, इस आइटम को कोई भी मटेरियल नहीं लगता है, तो फिर क्या करेंगे हम, मटेरियल की शीट नहीं बनाएंगे बल्कि Abstract की शीट बनाएंगे। तो Abstract की शीट कैसे बनाई जाती है देख लेते हैं हम इसमें। सबसे पहले देखिए ये Abstract की शीट है, यहाँ पर देखिए पेज लेआउट है, साइज़ है, ए फोर है और ये मार्जिन है। यहाँ पे नॉर्मल रहने देंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और ये देखिए हॉरिजॉन्टल, जैसे यहाँ क्लिक किया जाता है, देखो मैं यहाँ से निकाल देता हूँ, देखो ये सेंटर में हो जाता है, यहाँ ओके करेंगे। और ये पेज लेआउट में देखो मैं इसका परसेंटेज कम कर देता हूँ। मैंने जो फ़ोन लिया है वो 90% पे भी सही प्रिंट आती है। आप जो काम करेंगे आपको बहुत ध्यान रखना है कि किस परसेंटेज पे आपकी सही प्रिंट आती है। अगर 100 पे आती है तो 100 रखना होगा। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर कुछ रो छोड़ दे रहा हूँ। ये जो वन टू थ्री होता है रो कहलाते हैं और ये सेल कहलाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर मैं टाइप करूँगा आइटम नंबर। तो यहाँ पर हम आइटम नंबर टाइप कर देते हैं। दो तरीके से Abstract Sheet बन सकती है, एक आइटम के बाद क्वांटिटी और दूसरा डिस्क्रिप्शन के बाद क्वांटिटी। तो अभी हम क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन के बाद क्वांटिटी लेंगे। तो देखिए जैसे मेजरमेंट शीट में आइटम नंबर था, उसके बाद डिस्क्रिप्शन था, तो यहाँ से मैं डबल क्लिक करता हूँ, सिलेक्शन करता हूँ, कंट्रोल सी करता हूँ और यहाँ पर देखिए डबल क्लिक करके मैं कंट्रोल we करता हूँ। उसके बाद देखिए अगर मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूँ तो इसकी साइज़ बढ़ सकती है और भी साइज़ इसकी बढ़ाई जा सकती है। उसके बाद देखो डिस्क्रिप्शन के बाद हम यहाँ टाइप कर देंगे क्वांटिटी, यहाँ पे क्वांटिटी टाइप करेंगे। उसके बाद क्वांटिटी के बाद हम रेट टाइप करेंगे जो रेट एनालिसिस से आता है। आर ए रेट यहाँ पे टाइप कर सकते हैं आप, आर ए। तो चेक करने वाले को तो पता ही है, लेकिन हमें भी आसानी हो जाती है कि रेट एनालिसिस का ये रेट है, ये क्वांटिटी है जो मेजरमेंट से आती है और यहाँ पे यूनिट होता है हमारा, और यूनिट के बाद हमारी होती है अमाउंट, अमाउंट होगी। देखिए मैं यहाँ पे सिलेक्शन करता हूँ, सिलेक्शन करने के बाद ये होम टैब है, यहाँ पे बोल्ड किया जा सकता है, उसकी साइज़ यहाँ से थोड़ी सी बढ़ाई जा सकती है, इसे सेंटर में किया जा सकता है हॉरिजेंटली, इसे सेंटर में किया जा सकता है वर्टिकली, इसे बॉर्डर वगैरह दिया जा सकता है, तो हम यहाँ पर बॉर्डर दे देते हैं। इसकी साइज़ थोड़ी कम भी की जा सकती है। अब यहाँ पर देखिए जो पहला सेल है मेरा, यहाँ क्लिक कर रहा हूँ मैं, इक्वल करेंगे और ये मेजरमेंट है हमारा, यहाँ क्लिक करके एंटर कर देंगे। उसके बाद देखो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक करता हूँ, उसके बाद मर्ज, रैप टेक्स्ट, बोल्ड, और उसकी साइज़ बढ़ाई जा सकती है, इसे वर्टिकली सेंटर में किया जा सकता है। यहाँ क्लिक करके इसे बॉर्डर भी दिया जा सकता है, आपको जो पसंद हो बिल्कुल दे सकते हैं। मैं कंट्रोल एस करता हूँ सेव करने के लिए, कंट्रोल पी करता हूँ आपको बतलाने के लिए। तो देखिए इस तरीके से हम इस तरीके से बना सकते हैं। अब मैं यहाँ क्या करता हूँ, यहाँ पर देखिए यहाँ से लेकर यहाँ क्लिक करता हूँ, मर्ज, रैप टैक्स, इसे कलर भी दिया जा सकता है और इसे बॉर्डर भी दिया जा सकता है। अब यहाँ पर देखो मैं बोल्ड भी कर देता हूँ इसे, यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया एब्स्ट्रैक्ट, उसके बाद P W D S S R, और यहाँ पर जो एस एस आर यूज़ किया जा रहा है वो अभी दो हज़ार बाईस तेईस है। जैसे ही दो हज़ार चौबीस पच्चीस आ जाएंगे तो हम उस पर भी काम करेंगे। यहाँ Abstract Sheet भी लिख सकते हैं आप, एब्स्ट्रैक्ट भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए बहुत ज़्यादा रो दिखाई दे रहे हैं, तो मुझे सिर्फ एक चाहिए, तो मैं बाकी के सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ से डिलीट शीट रो कर रहा हूँ। तो इस तरीके से देखिए, अब मैं यहाँ पर एक लाइन छोड़ के यहाँ क्लिक करता हूँ, इक्वल करेंगे, ये मेज़रमेंट शीट है हमारा, यहाँ क्लिक करके एंटर करेंगे। आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि ये हॉरिजेंटल काम होता है, तो यहाँ मैंने सेंटर में हॉरिजेंटल कर दिया और ये टॉप होता है तो इसे टॉप कर दिया। यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, ये मेज़रमेंट शीट है हमारा, यहाँ क्लिक करके एंटर कर देंगे। उसके बाद देखो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, मर्ज, रैप टैक्स, ये लॉन्चर बॉक्स पे एक सिंगल क्लिक, यहाँ पर एक क्लिक करने के बाद हम इसे जो हॉरिजेंटल है उसे जस्टिफाई कर देंगे और ये जो वर्टिकल है इसे टॉप पे कर देंगे और यहाँ ओके कर देंगे। उसके बाद देखो मैं टोटल सिलेक्शन करके इसे टॉप कर देता हूँ, जिसकी वजह से मुझे बार बार टॉप नहीं करना होगा। यहाँ पर देखिए आप, ये एक चीज़ होगी हमारी, दूसरी ये चीज़ है इसकी साइज़ हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और यहाँ मेज़रमेंट शीट में जाकर यहाँ क्लिक करके एंटर कर दूँगा। और देखो इसकी साइज़ थोड़ी ऐसी बढ़ाई जा सकती है। एक दो तीन चीज़ें आ गई हमारी। यहाँ क्वांटिटी है, इक्वल करेंगे, ये मेज़रमेंट शीट है, ये क्वांटिटी लेना है आपको, एंटर करेंगे। इसे आप राउंड टू भी लगा सकते हैं, बोल्ड भी कर सकते हैं। उसके बाद देखो यहाँ क्लिक करेंगे तो रेट आएगा, लेकिन हमको पहले रेट नहीं, पहले पूरा काम हमें मेज़रमेंट शीट का कर लेना चाहिए। तो यहाँ इक्वल करेंगे और यहाँ पर देखो यूनिट है, क्लिक करेंगे। यहाँ पर इसे सेंटर किया जा सकता है, इस तरीके से भी किया जा सकता है, या कहने का मतलब आप राइट अलाइन कर सकते हैं, सेंटर कर सकते हैं, जैसे अलाइन चाहिए कर सकते हैं। यहाँ पे इक्वल करेंगे, इक्वल करने के बाद देखो रेट एनालिसिस का ये फाइनल रेट लेना है, ये ऊपर नहीं लेना, ऊपर का रेट नहीं लेना है। यहाँ क्लिक करेंगे, आप इसे भी राउंड टू लगा सकते हैं और इसे भी राउंड टू लगा सकते हैं। और यहाँ पर आप एक कॉलम भी बढ़ा सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, इंसर्ट कॉलम। यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखो मैं ये एक्स टाइप कर रहा हूँ यहाँ पर, तो आपको यहाँ कैपिटल में एक्स टाइप करना है तो यहाँ पे एक्स टाइप कर सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से। तो चेक करने वाले को तो पता ही रहता है ये दोनों का कैलकुलेशन है, ये उसका यूनिट है और ये अमाउंट है। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं इक्वल करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करेंगे, मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे रेट के ऊपर और इंटर कर देंगे। उसके बाद देखो यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं, यहाँ पर देखिए यहाँ क्लिक करेंगे, इंक्रीज डेसिमल, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर आर ओ you type करेंगे, राउंड पे डबल क्लिक करेंगे और कॉमा टू करेंगे, क्लोज करके एंटर करेंगे। यहाँ पर एक केस ये है कि आप इसे राउंड ज़ीरो भी कर सकते हैं। राउंड ज़ीरो करने की वजह से देखो क्या होगा, यहाँ पर जो ये अमाउंट है डेसिमल वाली, ये एक रुपया इधर बढ़ जाएगा। तो डबल क्लिक करते हैं, इसे अगर ज़ीरो करके एंटर करेंगे तो देखिए ये बढ़ जाता है। तो हमें डबल क्लिक करके अभी टू करना है। अगर डिपार्टमेंट कहता है कि ज़ीरो करो तो ज़ीरो देना, अगर डबल बोले तो डबल बोलना। इसी तरीके से यहाँ भी डबल देना चाहिए हमें। देखिए ये रेट एनालिसिस का दो डिजिट तक देना चाहिए, लेकिन डिपार्टमेंट ने बोला कि इसे ज़ीरो करो तो ज़ीरो कर सकते हैं। तो देखो ये बाईस रुपया है, एक सौ बाईस रुपये, तो वो ज़ीरो करने से देखो एक रुपया बढ़ जाएगा। तो असल में क्या होता है, इसकी अमाउंट बढ़ जाती है। मैं कंट्रोल जेड करता हूँ तो टू डिजिट तक ये अमाउंट देना अच्छा है, रेट भी और ये अमाउंट भी। आइटम का हमारा ये एब्स्ट्रैक्ट कंप्लीट हो गया है। पहले आइटम का सबसे पहले हमने मेजरमेंट तैयार किया, उसके बाद रेट एनालिसिस तैयार किया। इसे मटेरियल नहीं लगता था इसलिए मटेरियल की शीट हमने तैयार नहीं की और ये एब्स्ट्रैक्ट की शीट हमने तैयार की। आप इसे बॉर्डर वगैरह भी दे सकते हैं। आने वाले वीडियो में हम देखेंगे इसे।